कि देखें उपर कसी गोल्ज है राम राम जी सब बड़ी आए चलिए अच्छा है मस नहां दौकर रेडी हो गये और अब फिलाल चलेंगे घुमने के लिए क्योंकि आज हमारा टीप्सन चूटी है तो फिलाल नास्ता कर लेते हैं या देखें नास्ता में है मारा बैगन और आलुब बन्धगुवी का सबजी और रोटी तो फिटापट नास्ता करते हैं और आज फिलाल चलेंगे योगनी अस्तान के अंदर वाले गास्ते विससे योगनी अस्तान के एक साइड वाले गए उसके तो यह तो केंसील हो गया और इसको बहुत दिन पहले यह टूटा थे इसको रख दिये थे लेकिन यूज में था तो इसी को यूज करते हैं आज तो ओई फिललम आगे हैं साइकिल दुकान में हावा भरने के लिए क्योंकि लंबा दुरीताय करना है नो तो हावा साही रहेगा तो चलाने में बनता है फाइनली हम जोगनी अस्थान के पास पहुंच गए बट यहां पर तो कुछ पहचान ही नहीं लग रहा है कि जोगनी अस्थान का है यहां कापी बड़ा साइगो बना हुआ था अंदर में दर वाजा था जाने का अंदर वो है ही नहीं वैसे यह वाला रास्ता जो आप बाना है और यह वाला जो गया है इधर इधर जो कर यह गाउं तुरप इधर बारकोप मेला दुर्गामा का मंदीर है और इधर मेला ही लगता है इधर तो गया है और यह वाले जो रास्ता है यह भी इधर नहीं जा रहा है तो फिलाल हम यह वाले रास्ता के और आगे चलते हैं वैसे इधर कभी रास्ता काफी मस्ती है क्वोन गाउं में चल रहे यह पता तो नहीं है लेकिन आगे चल के पता करते हैं किस गाउं कि पर चल रहे हैं इधर इरोट कहा निकल जाएगा गांदी गिराइव इगाव वैसे उंकल से पुछबट बनाम नहीं बता लिक निया रास्ता बता दिये गांदी गिराइव के त्रफ़ेगा, अचान आइप टाउक्डि ग्राम खिलालोग दाधी यह दाधी से पूछता सही सिर्टेज़ यह गाउं का है हैं है दाधी गाउं का नाम कहा हाcame हा का अ का नाम Zवाई के अम कि इस सही दार क्या गोरे आयल वली वैसे बारकुप में राजा रानी तो राज करते ही थे बहुत पहले का बात है और उनका एक महल भी है उससाइद वह हम नहीं दिखाए है लेकिन बारकुप मेरा जहां लगता है नहीं पर महल है और ये जब वाले जगा पर यहां पर कुछ और ही होता है तो वीडियो पर बने रही है आप लोगों को पता चल जाएगा ये खंडर में क्या होता था गाज सब निकल गया है पूरे और उपर से चटान भी गिर रहा है और आसपास का सीन देखें कुछ इस पर गारे से बगल में भी है से इवाला तो पूरे उजड़ ये गया है इधर बला जो है सो है चलिए अंदर चलते हैं वैसे राजा राणी छोड़ करके चले गया तो यहाँ पर गोबर पाता जाता है देखें यह पिलर और सब पिलर में गोबर पाता जा रहा है चार उत्र पिलर इधर और ये वाले देखें यह में अंदर वाजा हो गया उपर का सीन कुछ इस पर गारे देखें चटान सब यहां के जैसे निकला हुआ है इधर उदर मतलब पूरे तरीका से यह खराभी हो गया है और इधर कभी दिखी यह तो काफी ज़्यादर डेमेजी कभी भी गिर सकता है नीचे और यहां से अंदर जाने के रस्ता यह देखियो उपर कशी गोल्ड है सायद यहीं पर हमारे राजा बैठा करते होंगे और जनता के समस्या कर सुल जाते होंगे और इनके आने के लिए एक छोटा सो द्वार है जो की बाहर के और निकलता है वैसे आने के लिए दो दर्वाजा होगे में दर्वाजा देखें और एक छोटा द्वार से हो करके यह वा पूरी तरह से गलती है यहां के लोगों का कि तुम्हारे यहां पर जब कचहरी है पुराना टाइम का महले तुम ने उसको सजा के रखोगे ताकि लोग आएंगे देखेंगे और यह जो देख रहे ना यहां पर भी पिलर तूट गया है और यह गोल अकार में सेम था इधर के तब पूरे जड़ गया है तो चलिए अब और आगे चलते हैं साइट से देखें किला कुछ इस परकार का दिख रहा हुए से गोला अकार में बनाया गया है अब हम चल रहे हैं इसके जश्ट और एक बगल में यहां पर भी घर पूराना टाइम कहीं इसमें तो कुछ हईये नहीं है समझे पूरे कर देख ले है कुछ भी से यह नहीं रहा है वह से हमको हलका हलका याद आ रहा है हम अपने महरानी के साथ घोड़ा में बैट करके यहां पर आया करते थे और नैनमटक करा करते थे और खंडर के बगल में जश्ट इस पोखर है और यहां पर लोग जादो फर नहाते हैं गामोहलने जो लोग यहां के रहने वाले लोग वैसे देखें पोखर कुछ इसे भी आम फैला हुआ है और इधर भी काफी बड़ा पहाड है कभी इसमें हम नहीं चड़े हैं और चड़ेंगे नहीं अभीवे इधर फिलाल चलते हैं चारो तरफ आम का बगीच्चा मंजर भी आ गया है गाइस कुछ दिन में टिकोला हुए जाएगा तब नमक डालकर टिकोला को छील के खाएंगे ते रे खाएं लोग हमें पागल दीवाना कहते हैं तेरे नाम तेरे नाम फृलाल चलते चलते हैं हम गाओं के काफी ज़ता आंदर आगाए और यहाँन पर विंपानी की है वैसे हमारा ज你想 चाहिए बंगून नहीं पर यहाएख Oxe, वैसे घावा पानी काफी ज़ता आछा हो स्रीपुर्जाने के करें समुक। तो चलते चलते अई फिर्लल हम फिर से एक गाँ दो पागय है और इस गाँ का पता है क्या नाम है हरकट्टा इससुल में लिखा हरकट्टा अब यहां से गांदी ग्राम एक किलोमेटर बचा यह देखे यह गांदी ग्राम से निकल गे लिखा है हर कट्टा गांदी ग्राम हम पहुंची गए यह सब गांदी ग्राम के अंदर का रास्ता है फाइल यह हम गांदी ग्राम पहुंच गए और गांदी ग्राम के यह आज का ट्रेवल तो काभी ज़्यादा अच्छा रहा और आप लोग को कैसा लगा हम लोगा कचारी दे करें को बता के जाएगा और लाइक सेस्क्राइब करके जाएगा बाई